और अब हम राहूल के वारेल विडियो का सच आपको दिखाने जा रहे हैं दरसल गुजरात में राहूल गांधी ने एक भाशन दिया था उस भाशन में मोदी की किसी भाशन का जिक्र किया था लेकिन राहुल गांधी के विरोधियों ने राहुल के इस भाशन को ऐसा तोड मरोड के पेश किया कि अर्थ का अनर्थ होने लगा ABP News आपको दिखाने जा रहा है राहुल गांधी के भाशन का सच आलू डालो सोना निकालो जतना मन चाहे उतना निकालो चमतकार लेकिन आलू से सोना बनाने की तकनी आज के सियासी मशीन से निकली है BJP की माने तो ये जमतकार राहुल गांधी का है ऐसी मशीन लगाँगा इस साइड से आलू घुसेगा उस साइड से सोना निकलेगा इस साइट से अलू डालो उस साइट से सोना निकालो इतना पैसा बनेगा तुम पता नहीं होगा क्या करना है पैसे नूँ राहुल गांधी के इस बयान का जबरदस्त मजाक उड़ा रही है बीजेपी बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने तो इस मामले में बाकाइदा एक फॉर्मूला पेश कर दिया है बीजेपी के मुखर प्रवक्ता संबित पात्रा का सवाल वाजिव है राहुल गांधी के कतित फॉर्मूले पर लोग रोएं या हसी फैसला आपको ही करना है, लेकिन अपना फैसला लेने से पहले राहुल गांधी का बयान गौर से सुनी है माजरा समझे, नहीं समझे, चलिए पहले राहुल गांधी के उस बयान को सुनीए, जिसका जिक्र करके बीजेपी उनका मजाक उड़ा रही है, और फिर उस बयान के आगे वाले हिस्से को गौर से सुनीए इस साइड से अलू डालो, उस साइड से सोना निकालो, इतना पैसा बनेगा आपको पता नहीं होगा क्या करना है पैसे को आलू के किसानों को कहा, ऐसी मशीन लगाऊंगा, इस साइड से अलू गुसेगा, उस साइड से सोना निकलेगा इस साइट से आलू डालो उस साइट से सोना निकालो इतना पैसा बनेगा आपको पता नहीं होगा क्या करना है पैसा का मेरे शब नहीं है नरेन मोदी जी के शब दे राहुल गांधी के पूरे बयान से उनका पक्ष मजबूत हो रहा है लेकिन उन्होंने इस बात का खुलासा नहीं किया कि पीम मोदी ने आलू से सोना बनाने वाली बात कहा कही थी राहुल गांधी ने पीम पर आरोब तो जरूर ज़र दिया लेकिन ख़बर लिखे जाने तक वो इस सवाल पर खामोश है कि पीम ने आलू से सोना बनाने वाली बात कहां कही थी पाटन में हुई राहूल गांधी की जिस रैली का वीडियो वारल किया जा रहा है उसकी कवरेज के लिए मैं वहाँ पर मौजूद था राहूल गांधी ने आलू से सोना बनाने की मशीन वाली जो बात कही वो दरसल उन्होंने नरेंद्र मोदी के हवाले से कही हलाकि राहुल ने ये नहीं बताया कि नरेंद्र मोदी ने ये बात कब और कहां कही थी क्यामरमन नजेतिवारी के साथ जैनेंद्र, ABP News, सुरत